Question number 8, if sin theta plus cos theta is equal to root 2 then tan theta plus cot theta is equal to. इस क्वेश्चन में हमें दिया है sin theta plus cos theta is equal to root 2 दिया है और हमें वैल्यू फाइंड करनी है tan theta plus cot theta की। तो हम क्या करेंगे, इसमें कुछ कॉमन नहीं है, स्टेप वाइज देखेंगे, कुछ कॉमन है नहीं है। क्या इसमें कुछ डायरेक्टली आइडेंटिटी अप्लाई हो सकती है ट्रिगो की, ट्रिग्नोमेट्री की? नहीं हो सकती। तो अब हम नेक्स्ट स्टेप होता है कि इसको साइन और कॉस में कन्वर्ट कर लो। तो tan को अगर हम साइन और कॉस में करेंगे तो ये होगा sin theta, tan theta को हम लिख सकते हैं sin theta upon cos theta, और cot theta को हम लिख सकते हैं cos theta upon sin theta. अब देखो बेटा, cos theta और sin theta का एलसीएम होगा हमारा cos theta multiply sin theta. अब एलसीएम आ गया हमारा cos theta और sin theta. तो अब हम cos theta और sin theta को इस cos theta से डिवाइड करोगे, तो इस cos theta से डिवाइड करोगे तो ये cos theta cos theta cut जाएगा, हमारे पास क्या आएगा sin theta. जो ये sin theta बचा है उसको न्यूमरेटर वाले sin theta से मल्टीप्लाई कराएंगे, तो sin theta into sin theta क्या हो जाएगा sin स्क्वायर थीटा। अब सेम रूल इधर, अब देखो बेटा, अब हम इधर cos theta into sin theta है एलसीएम, इसको इस वाले sin theta से डिवाइड करो। तो अगर इस वाले sin theta से डिवाइड करते तो sin theta sin theta cut हो जाएगा, तो क्या बचेगा cos theta बचेगा ना। और इस cos theta को जो न्यूमरेटर में cos theta है उससे मल्टीप्लाई करा दो, तो ये क्या हो गया cos स्क्वायर थीटा। अब sin square theta plus cos square theta एक ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी है। हम sin square theta plus cos square theta की जगह हम 1 लिख सकते हैं, ये ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी है। वो आइडेंटिटी होती है कि sin square theta plus cos square theta is equal to 1, ये याद रखना। तो 1 upon cos theta into sin theta. अब हमारे पास यहां तक हो गया हमारा, लेकिन आगे हमारे पास cos theta और sin theta नहीं है, तो हमें cos theta और sin theta की वैल्यू चाहिए। वो कहां से आएगी? वो इसको सॉल्व करके आएगी। इसमें कॉमन कुछ नहीं है, आइडेंटिटी डायरेक्टली अप्लाई नहीं हो सकती, sin theta cos theta में ऑलरेडी ये कन्वर्टेड है, तो इसको हम ज्यादा कुछ नहीं कर सकते, बस इसकी स्क्वेयरिंग बोथ साइड करके ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि ये √2 है, रूट हट जाएगा स्क्वेयरिंग करने से, तो वही करेंगे। और इसमें ध्यान दो, जब हम इसकी स्क्वेयरिंग करेंगे तो हमारे पास a plus b whole square बनेगा, यानी कि sine square theta plus cos square theta plus two a b में two sine theta into cos theta आएगा, तो उससे हमारे पास cos theta into sine theta की वैल्यू आ जाएगी, तो इसलिए हम इसकी स्क्वेयरिंग करके करेंगे। अब हम लिखेंगे squaring both side, squaring both sides.
तो इसको कैसे लिखेंगे बेटा? Sine theta plus cos theta whole square is equal to root two whole square. अब देखो बेटा, इधर a plus b whole square की आइडेंटिटी एप्लीकेबल है। A plus b whole square क्या होता है? It is equal to a square plus b square plus two a b. Okay, तो सेम आइडेंटिटी हम इधर अप्लाई करेंगे। देखो इधर साइन स्क्वायर थीटा, ए की जगह साइन स्क्वायर थीटा आ गया, ए स्क्वायर की जगह बी हमारा cos theta के इक्वल है, तो ये कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा, plus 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 two a b, तो two into sine theta multiply cos theta, और root 2 का स्क्वायर क्या होगा? Root two into root two हम टू लिख सकते हैं, क्योंकि root two into root two root four होगा, और रूट फोर का स्क्वायर रूट क्या होता है? टू ही होता है ना, तो उसको हम डायरेक्ट टू लिख सकते हैं। ऐसे कोई भी नंबर हो, रूट थ्री का स्क्वायर हो तो उसको थ्री लिख सकते हैं। Sine square theta plus cos square theta हमारा वन होगा, one upon two sine theta into cos theta is equal to two. अब ये वाला वन जो है ना, एल एच एस से आर एच एस में जाके माइनस हो जाएगा, तो हम लिखेंगे two sine theta into cos theta is equal to two minus one. अब two sine theta into cos theta, अब टू माइनस वन क्या होगा? वन होगा, तो यहाँ वन आ गया हमारा। अब हमें sin theta और cos theta की वैल्यू चाहिए, चाहिए कि नहीं? क्योंकि यहाँ वैल्यू डालनी है ना, cos theta into sine theta, cos theta sine theta हो या sin theta cos theta हो, एक ही बात है। अगर हम टू मल्टीप्लाई बाय फोर करते हैं तो भी एट आता है, और फोर मल्टीप्लाई टू करें तो भी एट आता है। तो आप sine theta into cos theta को cos theta into sine theta भी लिख सकते हो बेटा, तो ये वन अपॉन टू हो जाएगा। तो ये वैल्यू हमारे पास cos theta into sine theta की आ गई। अब ये वैल्यू आप यहाँ सब्सटीट्यूट कर दो, तो one upon cos theta into sine theta की जगह वन अपॉन टू आ जाएगा। और अब क्योंकि ये one divided by one by two है, यहाँ ये एक्चुअली जो फ्रैक्शन का साइन है उसको हम डिवाइड भी मानते हैं, तो जब भी फ्रैक्शन में डिवीजन होती है ना, जो डिवाइजर होता है, जैसे हम वन को वन अपॉन टू से डिवाइड कर रहे हैं, तो इसका हम डिवाइजर का रेसिप्रोकल कर लेते हैं, तो one multiply by two by one हो जाएगा। अब one multiply two is two, तो ये टू और नीचे वन आ जाएगा ये वाला, और two divided by one is two only, any number divided by one number itself होता है, तो टू डिवाइडेड बाय वन हमारा टू होगा। सो फाइनली जो हमारी tan theta plus cot theta की वैल्यू क्या आई, टू आ गई। और ये कौन सी ऑप्शन से मैच करती है वैल्यू, ऑप्शन बी टू।